एपिसोड 5 की स्टार्टिंग में हमको दिखाया जाता है मार्शल मास्टर ने वहां पर अपने हीरो को बचाने के लिए अपनी पूरी स्पीड का यूज कर दिया था, लेकिन फिर भी आखिरी टाइम पर सिटी लॉर्ड ने उसके ऊपर एक ब्लो मारने में कामयाब हो गए थे, जिसके कारण अपना हीरो लिन पीछे दीवार में उड़ता हुआ धड़ाम से जाकर टकराता है और सिटी लॉर्ड के अटैक के इफेक्ट के कारण उसके मुंह से खून भी निकल आता है और वो थोड़ा घायल हो गया था। और उसके ऐसे हाल को देखने के बाद सिटी लॉर्ड वहाँ पर बहुत ज्यादा खुश होते हुए कहते हैं, ये छटाक भर का लौंडा मेरे साथ में इस तरह से खेलने की हिम्मत करता है, और तो और मुझे उसने सच में 3 कदम पीछे लेने पे मजबूर कर दिया। और दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है फायर गर्ल और म्याओ दोनों को दोनों बहुत परवाह करते हुए लिन की तरफ भाग के जाते हुए कहती है, योर मैजेस्टी लिन तुम कैसे हो। लेकिन जब वो लोग उसके पास पहुंचते हैं तो लिन वहां पर धीरे धीरे करके उठने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सिटी लॉर्ड के अटैक के कारण लिन की बहुत जगहों से ब्लड निकल रहा था और साथ ही दर्द होने लगा था, जिस कारण से वो वहां पर बुरी तरह चिल्लाते हुए कहता है, आह मेरी हड्डी यहाँ से डिसलोकेट हो गई है। अपने मास्टर को सही सलामत देखकर जो अपनी फायर लेडी किको थी तुरंत भागते हुए उसको वहाँ पे हग कर लेती है और प्यार से गले लगाते हुए कहती है, योर मैजेस्टी मुझे इस चीज के बारे में बहुत ज्यादा टेंशन हो गई थी। किको को इस तरह से अपने आप को गले लगाते हुए देखकर लिन वहाँ पर बहुत ज्यादा ब्लेस करने लगा था, जिस कारण से उसकी जिस जगह पर चोट लगी थी वहाँ पर ब्लड प्रेशर बढ़ने से उसके खून निकल आता है। म्याओ जब उन लोग ऐसा करते हुए देखती है तो वहाँ पे गुस्साते हुए कहती है, ये तुम लोग क्या कर रहे हो। दूसरी तरफ हमको मार्शल मास्टर को दिखाते हैं और इस सीन को देखने के बाद तो उनकी आंखें भी वहाँ पर चमक गई थी और वहाँ पे वो अपने मन में कहते हैं, क्या तुम मुझसे मजाक कर रहे हो? आमतौर पर हेवनली मैलेट की चोट खाया हुआ कोई भी इंसान डोरनेल के रूप में मारा जाता है, लेकिन ये लौंडा अपने आप उठकर उस लड़की के साथ में फ्लर्ट कर रहा है। और फिर वहाँ पर पीछे सिटी लॉर्ड के लौंडे की तरफ देखकर अपने मन में गुस्साते हुए कहते हैं, ये तो बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि सिटी लॉर्ड अपने टाइम में सभी लोगों को तंग करा करते थे और वो आज के समय में इस सिटी का सिटी लॉर्ड बन के बैठा है। दूसरी तरफ हमें सिटी लॉर्ड को दिखाते हैं जो कि वहाँ पर अपने हीरो को बिल्कुल सही सलामत देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा जाता है, अपने दांत को पीसते हुए कहता है, तुम लौंडे, और फिर जोर जोर से हंसते हुए कहता है, <laughs> धत तेरे की, तुम तो एक जीनियस निकले। और दोस्तों इस चीज को देखने के बाद तो वो एकदम पगला सा जाता है, जैसे कि आपने कुंफू हॉस्टल में देखा होगा जो मेंढक की तरह था वो पगला के उछलने लगा था, वैसे यहाँ पे ये भी पगला के उछलते हुए कहता है, अब से तुम मास्टर चैंग के ताओ अरेना में स्टडी करोगे। और फिर वहाँ पे जंप लगाते हुए सीधे लिन के पास जाकर उसके गले में हाथ डालते हुए कहता है, और तुम्हारे सीखने का सारा पैसा मेरी तरफ से दिया जाता है, मास्टर चैंग तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? सिटी लॉर्ड की बात सुन के मास्टर चैंग कहते हैं, हाँ ये बहुत बढ़िया आइडिया है। लेकिन दूसरी तरफ जो सिटी लॉर्ड का लौंडा था उसकी तो बुरी तरह जेर हो गई थी और वो गुस्साते हुए कहता है, बप्पा हम उसे इस तरह से आजाद नहीं छोड़ सकते, उसने मुझे बेफालतू में ही पीटा था। सिटी लॉर्ड अपने बेटे की बात सुनने के बाद बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाते हैं और उसके पिछवाड़े के ऊपर एक खूब कस के लात मारते हुए कहते हैं, हाँ तो क्या दिक्कत है, तू तो इसी लायक है मक्कार कमीने। और उसके ऐसा करने के साथ में उसका लौंडा हवा में आसमान में उड़ जाता है। फिर हमें थोड़ी देर बाद दिखाया जाता है सिटी लॉर्ड वहाँ से जाते हुए कहते हैं, अच्छा तो ठीक है, मैं लिनजिन को आपके पास पढ़ने के लिए छोड़ दे रहा हूँ और मैं चलता हूँ। मास्टर चैंग जब मौका मिले तो मेरी जगह पर जरूर आइएगा। मास्टर चैंग सिटी लॉर्ड की बात सुनकर थोड़ा घबराते हुए कहते हैं, हाँ बिल्कुल, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। चलो ठीक है सिटी लॉर्ड, तुम यहाँ से तुरंत निकल लो। सिटी लॉर्ड के जाने के बाद हमें म्याओ को दिखाते हैं जो कि अपने पापा के पास आकर थोड़ा सा हैरान होते हुए कहती है, फादर, लिन टेंजियो को अचानक से 180 डिग्री का मोड़ बनाना पड़ा, क्या वो मजबूर हो गया था? मुझे लगता है कि वो अपने मन में बहुत गंदे ख्याल रखने वाला इंसान है। अपनी बेटी की बात सुन के मार्शल मास्टर भी वहाँ पर सोचते हुए कहते हैं, मेरी बेटी वो सिर्फ इसीलिए सिटी लॉर्ड नहीं बन पाया क्योंकि वो एक सख्त आदमी है, क्योंकि वो अभी भी बहुत अच्छे से जानता है लिनजिन हमारे सनी सिटी के लिए बहुत जरूरी है। दूसरी तरफ अपने हीरो लिन को फायर गर्ल खूब कस के पकड़ के उसकी तरफ आगे बढ़ते हुए कहती है, तो अब बताओ क्या हम लोगों के शुरू होने से पहले ही तुम खत्म हो चुके हो? मुझे तो अभी तक कोई मजा भी नहीं आया। लिनजिन उसको अपने पास आते हुए देखकर घबराते हुए कहता है, अरे तुम किस बारे में बकवास कर रही हो, मेरे बहुत चोट लगी है, ऐसा मत करो। फिर हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको स्टडी रूम दिखाया जाता है जहां पर अपना हीरो मास्टर चैंग के साथ में बैठा हुआ था। अब वहां पर मास्टर चैंग चाय पीते हुए कहते हैं, क्या तुम्हें अभी भी इस बात पर कोई शक नहीं हो रहा, तुमको ह्यूमन सोर्स बीस्ट कैसे मिली, बताओ मुझे। मास्टर चैंग की बात सुनकर वो बहाना बनाते हुए कहता है, हम्म, ये बहुत लंबी कहानी है, तो चलिए इस बारे में बात ना ही करें तो बढ़िया रहेगा। लिन की बात सुनकर मास्टर वहाँ पे थोड़ा सैड होते हुए कहते हैं, अच्छा तो ठीक है, तो फिर मैं तुम्हें इस बारे में पूछकर परेशान नहीं करूंगा, लेकिन क्या तुमने आज समझा कि यहाँ पर सिटी लॉर्ड तुम्हें मारते हुए अचानक से क्यों बदल गए? मास्टर चैंग की बात सुनकर अपना हीरो उनसे कहता है, मैंने भी ये सोचा था कि ये बहुत अजीब व्यवहार किया उन्होंने, शायद वो इसलिए है क्योंकि वो मुझे अपने साथ शामिल करना चाहते हैं। अपने हीरो की बात सुनकर मिस्टर चैंग वहाँ पे गहरी सांस छोड़ते हुए कहते हैं, नहीं बिल्कुल नहीं, उसने मेरे बगल में कहा था वो ऐसा कभी नहीं करेगा। और तभी अचानक से मिस्टर चैन को एहसास होता है, अरे नहीं, मैंने तो बहुत कुछ बोल डाला इसके सामने। और फिर वहां पर अपने हीरो को समझाते हुए कहते हैं, <laughs> बेटा मैं बुरा नहीं हूँ, मैं तो बस सोच में पड़ गया और बड़बड़ाने लगा, तुम मेरी इस बात को सीरियसली मत लो। लेकिन दूसरी तरफ अपने हीरो के वहां पे पसीने आ रहे थे। और फिर वहां पर मिस्टर चैंग एक मैप को खोलते हुए कहते हैं, वैसे भी मैंने यहाँ पर आपको सिक्स सिटी के मार्शल आर्ट टूर्नामेंट के बारे में बताने के लिए बुलाया है, मेरी बात को ध्यान से सुनो। इसमें सिक्स सिटीज हैं जहां पर पहाड़ी प्रांत सभी दूसरे प्रांत के सामने दिखावा करने के लिए एक दूसरे के साथ में कॉम्पिटिट करते हैं। और इसके अलावा ये सिक्स सिटी का सबसे बड़ा टूर्नामेंट होता है जिसे हर तीन साल में किया जाता है।
और ये अगले महीने शुरू हो रहा है, लेकिन हमारा सिटी बहुत ज्यादा छोटा है, जिस कारण से ये सबसे आखिरी में आता है, क्योंकि हमें खत्म कर दिया जाता है। इसीलिए मुझे ज्यादा जीतने की उम्मीद नहीं है, लेकिन इस बार जब तुम हमारे पास आ गए हो तो हमें लगता है कि इस साल हमें एक मौका मिल सकता है। सिटी लॉर्ड की बात सुन के लिन वहाँ पे सोचते हुए कहता है, अच्छा तो ऐसी बात है, आप चाहते हैं कि मैं इस टूर्नामेंट में भाग लूं? उसके इस बात को सुन के मिस्टर चैन बहुत ज्यादा खुश होते हुए कहते हैं, हाँ हाँ हम यही चाहते हैं कि तुम हमारी सिटी की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव बन के जाओ और साथ ही तीन लोगों के साथ टीम बनाकर कॉम्पिटिट करो, और तो और अगर तुम इस टूर्नामेंट को जीत जाते हो तो ये तुम्हारे लिए सबसे बड़ा सम्मान होगा और हमारे सन सिटी में हर कोई तुम्हारे आगे सर झुकाएगा। सिटी लॉर्ड की बात सुन के अपना हीरो वहाँ पे उनकी तरफ देखते हुए कहता है, खैर इन सब चीजों के बारे में भूल जाते हैं, सबसे पहले मैं फेम और ग्लोरी के बारे में बात करना चाहता हूँ। अगर मैं वहाँ पे कंपटीशन जीत जाऊंगा तो मेरे लिए क्या होगा? सिटी लॉर्ड उसकी बात सुन के हैरान होते हुए कहते हैं, आखिर तुम क्या चाहते हो? अच्छा तो ठीक है, मैं इस बारे में सिटी लॉर्ड से कल जाकर बात करूंगा। और फिर अपने मन में सोचते हैं, आजकल के नए लौंडे सच में बहुत ज्यादा चालाक हो गए हैं और उनको खोपचे में लेना बहुत कठिन है। और इसी के साथ अपना हीरो लिन वहाँ पर सिटी लॉर्ड से बात करके बाहर की तरफ निकलते हुए कहता है, वो लोग चूतिया इंसान ये सोचते हैं कि वो अपनी लड़ाई लड़ने के लिए मेरे को मक्खन लगा सकते हैं। हाँ ठीक है, ये उनके सपने में होगा। लिन की बात सुनने के बाद बुक उसको समझाते हुए कहता है, अगर वे तुमको परेशान नहीं करते तो भी तुम्हें जल्दबाजी करनी होगी। इस तरह के कॉम्पिटिशन आपकी कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए बहुत बढ़िया सोर्स है। बुक की बात सुन के लिन उसकी तरफ देख के स्माइल करते हुए कहता है, अच्छा तो यही कारण है, अगर ऐसी बात है तो फिर मैं इस कंपटीशन में क्यों शामिल हूँ? क्योंकि अगर मैं धीरे धीरे सुधार करता हूँ तो मुझे आपकी डीमन रेस की वापसी के लिए काम नहीं करना पड़ेगा। और उसकी इस बात को सुन के बुक वहाँ पे गुस्साते हुए कहता है, तू कमीने ऐसे कैसे बोल सकते हो? और वो इतना ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि लिन के पिछवाड़े के ऊपर एक जोर से घूसा मार देता है और लिन वहाँ पर दीवार में जाकर टकराता है और गुस्से में बुक चिल्लाते हुए कहता है, इस गेम की सारी चीजें अपने दिमाग में कायदे से बैठा लो कि तुम्हें कैसे क्या करना है। वहाँ पे दीवार से टकराने के बाद लिन धीरे से अपनी आंख खोल के कहता है, आहा बहुत तेज तूने मेरे को पेला है, मैं तो बस मजाक कर रहा था। लेकिन तभी जब वो सामने की तरफ देखता है तो वहाँ पे ब्लश करते हुए कहता है, अरे वाह ये तो कमाल का है, ये स्मोक सच में बहुत हॉट है। और दोस्तों हमको पता चलता है लिन जिस दीवार से वहाँ पे टकराया था उसी के जस्ट पीछे म्याऊ वहाँ पे नहा रही थी और लिन ने वहाँ पर म्याऊ को खुलेआम नहाते हुए देख लिया था। नेक्स्ट एपिसोड दोस्तों बहुत ही हॉट एंड सेक्सी होने वाला है क्योंकि म्याऊ अपने हीरो को खूब दौड़ा दौड़ा के मारेगी। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरा सपोर्ट करें, एक लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.